Political science and public administration की स्मार्ट स्टडी के लिए सब्सक्राइब करिए मेरा channel political science by doctor Shipra Verma and hit the bell icon for latest update of my videos. Hello dear friends, मैं डॉक्टर शिप्रा वर्मा स्वागत करती हूँ आपका अपने channel political science by doctor Shipra Verma में। डियर फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी जान रहे हैं कि मैंने एक नई सीरीज़ शुरू की है जिसके अंतर्गत मैंने एक Quiz सेशन बनाया है जो कि आपकी आगामी परीक्षा नेट 2020 जो कि जून में होने वाली है। इसके अतिरिक्त विभिन्न स्टेट पॉलिटिकल साइंस की वैकेंसी निकालने वाले हैं जो कि टीजीटी और पीजीटी की पोस्ट है। तो इसके लिए मैंने ये Quiz सेशन तैयार किया है। अब तक कुल टोटल आठ Quiz सेशन यानी एट Quiz सेशन मैंने कंप्लीट करा चुके हैं और जिसका कि प्लेलिस्ट मैंने अलग से क्रिएट कर दिया अपने यूट्यूब चैनल पर। तो अगर अभी तक आपने उन Quiz सेशन को नहीं देखा है तो उन्हें ज़रूर से देखिए। इन Quiz सेशन के अंतर्गत मैं विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्नों की चर्चा करती हूँ और उस पर अभ्यास कराती हूँ। अभी जो Quiz सेशन चल रहा है उसके अंतर्गत जो ये पॉलिटिकल साइंस में पांच पार्ट्स होते हैं, उन पांचों पार्ट्स से क्वेश्चन आते हैं जो आपकी परीक्षा में पूछे जाते हैं। तो इसमें मैं पहले पार्ट के की क्विज़ को क्विज़ के महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा कर रही हूँ जो कि राजनीतिक सिद्धांत और विचार से संबंधित हैं। अब तक की क्विज़ में टोटल 80 क्वेश्चन यानी 80 क्वेश्चन क्वेश्चन पर चर्चा हो चुकी है। तो आज का जो Quiz सेशन है ये ये Quiz सेशन नाइन है। इसके अंतर्गत हम क्वेश्चन नंबर 81 से क्वेश्चन नंबर 90 तक विभिन्न महत्वपूर्ण परीक्षाओं में पूछे गए राजनीति शास्त्र के प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। और तो चलिए शुरू करते हैं आज का Quiz सेशन, जिसके अंतर्गत इस Quiz सेशन का पहला क्वेश्चन और क्वेश्चन नंबर 81 आपके सामने है। वुडरो विल्सन के अनुसार कौन कार्य राज्य का ऐच्छिक कार्य है? आपके ऑप्शन है पहला कानून व्यवस्था बनाए रखना, दूसरा श्रम कानून बनाना, तीसरा दीवानी मामलों को निपटाना और चौथा मनुष्यों द्वारा किए गए समझौतों का पालन करना। आप लोग एक नोटपैड लेकर बैठा करिए और देखा करिए कि डेली आप लोग कितने क्वेश्चन के आंसर सही सही दे रहे हैं और मुझे कमेंट करके भी बताया करिए कि आपने कितने क्वेश्चन के आंसर सही सही किए हैं। जो क्वेश्चन आपको इंपॉर्टेंट कर लगे उन्हें आप नोट डाउन भी कर सकते हैं, वीडियो को रोज रोक करके, वीडियो को पास करके आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को नोट भी कर सकते हैं। क्वेश्चन का आंसर सोच लीजिए आप लोग। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है दूसरा यानी श्रम कानून बनाना, यानी वुडरो विल्सन के अनुसार राज्य का ऐच्छिक कार्य है श्रम कानून बनाना। जहां उदारवादी विचारक राज्य के न्यूनतम कार्य क्षेत्र का समर्थन करते हैं, वहीं समाजवादी विचारक राज्य के अधिकतम कार्य क्षेत्र को महत्वपूर्ण मानते हैं। इसी संदर्भ में राज्य के उचित कार्य क्षेत्र के निर्धारण के लिए अनेक विद्वानों ने राज्य के कार्यों को दो भागों, आवश्यक कार्य तथा ऐच्छिक कार्य में बांटा है। वुडरो विल्सन के अनुसार राज्य के आवश्यक कार्य व्यवस्था बनाए रखना, दीवानी मामलों का निपटारा, व्यक्तियों में आपसी संविदा से उत्पन्न अधिकारों का को निश्चित करना तथा नागरिकों के राजनीतिक कर्तव्यों को निर्धारित करना है। वुडरो विल्सन के अनुसार राज्य के ऐच्छिक कार्य हैं उद्योग व्यापार पर नियंत्रण, श्रम कानून बनाना, आवागमन की व्यवस्था आदि। इस प्रकार श्रम कानून बनाना राज्य का ऐच्छिक कार्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, राज्य न ही ईश्वर की रचना है, न श्रेष्ठ शारीरिक बल की, न ही प्रस्तावों एवं सम्मान सम्मेलनों की कृति है, न ही परिवार का विस्तार मात्र है। यह कथन किसका है? आपके ऑप्शन है पहला मैकाइबर, दूसरा गार्नर, तीसरा गैटल और चौथा मोरगान। क्वेश्चन का आंसर सोच लीजिए आप लोग, ये क्वेश्चन पीजीटी परीक्षा में पूछा जा चुका है। अगर आपको ये सेशन पसंद आ रहा है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन पर क्लिक करके उसे ऑल की नोटिफिकेशन पर सेट कर दिए ताकि मेरे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। किस सेशन कैसा लग रहा है आप लोग को मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताया करिए। क्वेश्चन का आंसर सोच लीजिए। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है दूसरा यानी गार्नर, यानी ये गार्नर का कथन है। राज्य की उत्पत्ति एवं विकास की व्याख्या करने के क्रम में दैविक सिद्धांत, शक्ति सिद्धांत, सामाजिक समझौता सिद्धांत, पैतृक सिद्धांत एवं मातृक सिद्धांत अस्तित्व में आए, लेकिन ये सिद्धांत राज्य की उत्पत्ति की व्याख्या आंशिक रूप से ही कर पाए। राज्य की उत्पत्ति का सर्वाधिक मान्य सिद्धांत ऐतिहासिक या विकासवादी सिद्धांत है। विकासवादी सिद्धांत के समर्थन में ही गार्नर ने उपयुक्त कथन कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, मैकाइवर के अनुसार राज्य को निम्न में से कौन से संबंधित कार्य नहीं करने चाहिए? आपके ऑप्शन है पहला साहित्य एवं कला पर नियंत्रण, दूसरा पुस्तकालयों की व्यवस्था, तीसरा कानून व्यवस्था का प्रबंध और चौथा प्राकृतिक संसाधनों का शोषण। ये क्वेश्चन में पीजीटी परीक्षा में पूछा जा चुका है। क्वेश्चन का आंसर आप लोग सोच लीजिए। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है पहला यानी साहित्य एवं कला पर नियंत्रण करना। ये राज्य का, राज्य को इन पर ऐसे कार्य नहीं करना चाहिए कि साहित्य एवं कला पर वो नियंत्रण करें। मैकाइवर ने अपनी पुस्तक the web of government में लिखा है कि राज्य को कला, साहित्य, संस्कृति व धर्म के क्षेत्र में नियंत्रण संबंधी कार्य नहीं करने चाहिए। मैकाइवर सेवाधर्मी राज्य का समर्थक था। उसने यह विश्वास प्रकट किया कि जब तक आधुनिक राज्य की लोकतांत्रिक व्यवस्था को अक्षुण्ण रखा जाता है तब तक पूंजीवाद की बुराइयों से डरने की कोई आवश्यकता नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, राज्य एक निश्चित भूभाग में जनता द्वारा कानूनी स्थापना के लिए संगठित समूह का नाम है। यह कथन किसका है? आपके ऑप्शन है पहला लीकॉक, दूसरा विल्सन, तीसरा लास्की और चौथा मैकाइवर। क्वेश्चन का आंसर आप लोग सोच लीजिए। आपसे एक बात कहना चाहूँगी कि अगर आपको एक क्विज सेशन में यानी पहली बार वीडियो लेक्चर देखिए, अगर वीडियो देखकर पहली बार क्विज देख के अगर आपको सारे क्वेश्चन याद नहीं हो रहे हैं तो आप इन्हें बार बार देखिए जब तक कि आपको ये क्वेश्चन याद ना हो जाए। डेली मैं 10 इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन की प्रैक्टिस करवाती हूँ, तो अगर आप डेली बेस के हिसाब से देखेंगे तो एक महीने के अंदर आपके 300 क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे। और अगर ये क्विज सेशन सफल रहा तो इसे मैं जून तक जारी रखूँगी, क्योंकि जून में ही आपकी नेट, जून में ही आपकी नेट एग्ज़ाम प्रस्तावित है, तो इस तरह से नेट एग्ज़ाम तक यानी जून तक आपके दो टू थाउजेंड यानी दो हज़ार क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे। तो ये क्वेश्चन जब तक आपको याद नहीं होते हैं आप इन क्विज को बार बार देखा करिए। बार बार देखने से ये होगा कि आपके क्वेश्चन रट जाएंगे। जब आपके मुंह जबानी मुंह जबानी रट जाएंगे ये क्वेश्चन तो आप किसी भी परीक्षा में सक्सेसफुल हो सकते हैं चुटकी बजा के। तो इनके सेशन को आप बार बार देखिए जब तक कि आपको ये क्विज सेशन में पूछे गए सभी प्रश्न याद ना हो जाएं। अब तक नौ, ये नौवां क्विज सेशन है तो आज टोटल नाइन्टी क्वेश्चन आपकी कंप्लीट हो जाएंगे। सारे क्विज सेशन को आप लोग देख डालिए। इसकी प्लेलिस्ट मैंने अलग से बना दी है अपने यूट्यूब चैनल पर। उस प्लेलिस्ट पे जाकर आप एक के बाद एक सारे क्विज सेशन को देख सकते हैं, जिसके अंतर्गत पूछे गए सवालों को आप याद कर डालिए। एकदम आपके टिप ऑफ द टंग में होने चाहिए आपके क्वेश्चन के आंसर, जो जो क्वेश्चन मैं आपसे प्रैक्टिस करवाती हूँ तो टिप ऑफ द टंग रहेगा तो आप किसी भी परीक्षा को यूं चुटकी बजा के पास कर लेंगे। पॉलिटिकल साइंस के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे मैं चर्चा कर रही हूँ। तो इस क्वेश्चन का आंसर सोच लिया होगा आप लोगों ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है दूसरा यानी विल्सन। अनेक राजनीतिक वैज्ञानिकों ने अपने दृष्टिकोण और अनुभव के आधार पर राज्य को परिभाषित करने का प्रयास किया है और इसी क्रम में राज्य को परिभाषित करते हुए विल्सन ने कहा है कि राज्य एक निश्चित भूभाग में जनता द्वारा कानून की स्थापना के लिए संगठित समूह का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, राज्य परिवारों और गांवों का संगठन है जिसका उद्देश्य एक पूर्ण और आत्मनिर्भर जीवन प्रदान करना है। इस उदाहरण के लेखक कौन है? आपके ऑप्शन है पहला प्लेटो है, दूसरा अरस्तु है, तीसरा अज्ञात यूनानी विचारक है और चौथा सोफिस्ट है। ये क्वेश्चन भी पीजीटी परीक्षा में पूछा जा चुका है। क्वेश्चन का आंसर आप लोग सोच लीजिए। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है दूसरा यानी अरस्तु है। राज्य परिवारों और गांवों का संगठन है जिसका उद्देश्य एक पूर्ण एवं आत्मनिर्भर जीवन प्रदान करना है। इस कथन के लेखक अरस्तु हैं। आत्मनिर्भर जीवन का आशय राज्य या राजनीतिक समुदाय का लक्ष्य उच्चतम आदेशों की प्राप्ति से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, राज्य एक परिवार का विस्तार है, ऐसा किसने कहा था? आपके ऑप्शन है पहला प्लेटो, दूसरा अरस्तु, तीसरा लॉक और चौथा न्यूटन। ये क्वेश्चन डीएसएसबी पीजीटी परीक्षा में पूछा जा चुका है। क्वेश्चन का आंसर सोच लीजिए आप लोग। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है दूसरा अरस्तु। अरस्तु की अध्ययन पद्धति में विश्लेषणात्मकता की विशेषता है। अरस्तु राज्य को एक पूर्ण वस्तु मानते हुए उसके निर्माणकारी तत्वों जैसे ग्रामों और परिवारों तथा उसके बाद नागरिकों का अध्ययन करता है। वह परिवार को व्यक्ति के स्वरूप का विस्तार करता है, ग्राम को परिवार के स्वरूप का विस्तार और अंत में राज्य को परिवार का विस्तार कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, किसने कहा कि जो अरस्तु का आदर्श राज्य है वही प्लेटो का द्वितीय सर्वश्रेष्ठ राज्य है? आपके ऑप्शन है पहला हीगल, दूसरा लास्की, तीसरा सेवाइन और चौथा ग्रीन। ये क्वेश्चन उत्तराखंड असिस्टेंट प्रोफेसर परीक्षा 2017 में पूछा जा चुका है। क्वेश्चन का आंसर सोच लीजिए आप लोग।
इस क्वेश्चन का सही आंसर है तीसरा सेबाइन। जो अरस्तु का आदर्श राज्य है वही प्लेटो का द्वितीय सर्वश्रेष्ठ राज्य है। यह उक्ति सेवाइन द्वारा कही गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, किसने राज्य को एक संप्रभु भूक्षेत्रीय समूह कहा है? आपके ऑप्शन है पहला मैक्स वेबर ने, दूसरा लास्की ने, तीसरा डेविड हेल्ड ने और चौथा लासवेल ने। क्वेश्चन का आंसर सोच लीजिए आप लोग। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है चौथा लासवेल ने। प्रसिद्ध राजनीति शास्त्री लासवेल ने राज्य को एक संप्रभु भूक्षेत्रीय समूह कहा है। लासवेल संप्रभुता के परंपरागत स्वरूप को स्वीकार नहीं करते। आनुभविक आधार से देखने पर राज्य में संप्रभुता की अधिकांश परंपरागत विशेषताएं सत्य प्रतीत नहीं होती। लासवेल संप्रभुता को सत्ता की उच्चतम मात्रा के रूप में परिभाषित करते हैं। इनके अनुसार राज्य व्यक्तियों का ऐसा समुदाय है जो समस्त बल के सर्वोच्च स्रोत के रूप में संगठित सत्ता रखता है रखता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, राज्य एक संसार है जिसे आत्मा अपने लिए बनाती है, कथन किसका है? आपके ऑप्शन है पहला एमपी फॉलेट, दूसरा हीगल, तीसरा प्लेटो और चौथा उपयुक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन का आंसर सोचिए। अगर आपको क्वेश्चन सेशन पसंद आ रहा है तो इसे लाइक कर दीजिए और शेयर भी कर दीजिए अपने फ्रेंड्स के बीच में जिनका सब्जेक्ट पॉलिटिकल साइंस है। शेयर करने के लिए आप लोग फेसबुक ग्रुप या व्हाट्सएप ग्रुप का यूज़ कर सकते हैं और अधिक से अधिक नीडफुल स्टूडेंट्स तक इस क्विज सेशन को पहुंचाइए। नेट एग्ज़ाम की तैयारी के लिए या पीजीटी एग्ज़ाम की या टीजीटी एग्ज़ाम की तैयारी के लिए जिनका सब्जेक्ट पॉलिटिकल साइंस है, मैंने बहुत सारे थियरी लेक्चर वीडियोस भी बना रखे हैं। इसकी प्लेलिस्ट भी अलग से बना रखी है मैंने विभिन्न परीक्षाओं से संबंधित। तो आप लोग को अगर थियरी लेक्चर्स भी देखने हैं तो आप लोग प्लेलिस्ट पे जाकर थियरी लेक्चर्स को भी देख सकते हैं। इसके अंतर्गत विभिन्न पाश्चात्य राजनीति विचारक विचारकों के वीडियो लेक्चर्स भी हैं और इंडियन पॉलिटी से रिलेटेड वीडियो लेक्चर्स भी हैं, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड वीडियो लेक्चर्स भी हैं, तो आप लोग उन्हें भी जाके देख सकते हैं। तो किसने राज्य को संप्रभु भूक्षेत्रीय समूह कहा है? इस क्वेश्चन का सही आंसर है, सॉरी, राज्य एक संसार है जिसे आत्मा अपने लिए बनाती है, कथन किसका है? तो ये कथन है दूसरा यानी हीगल का। राज्य की आदर्शवादी व्याख्या Hegel, Plato, MP Follett, Green जैसे दार्शनिकों द्वारा की गई है। इनके अनुसार राज्य सर्वोच्च नैतिकता है। जिस इसी संदर्भ में हीगल ने कहा है कि राज्य एक संसार है जिसे आत्मा अपने लिए बनाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने और इस किसका लास्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 90। एक राज्य जो अपने नागरिकों को अधिकतम सामाजिक सुविधाएं उपलब्ध कराता है, ऐसा राज्य क्या कहलाता है? आपके ऑप्शन है पहला समाजवादी राज्य, दूसरा पुलिस राज्य, तीसरा कल्याणकारी राज्य और चौथा सर्वोदय। ये क्वेश्चन पीजीटी परीक्षा में पूछा जा चुका है। क्वेश्चन का आंसर आप लोग सोच लीजिए।
तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है तीसरा, यानी कल्याणकारी राज्य। वह राज्य जो अपने नागरिकों को अधिकतम सामाजिक सुविधाएं प्रदान करता है कल्याणकारी राज्य कहलाता है। डेविड मार्श अपनी पुस्तक द वेलफेयर स्टेट में कल्याणकारी राज्य की विशेषता बताते हुए कहते हैं कि ऐसा राज्य अपने नागरिकों को रोजगार, न्यूनतम आय, शिक्षा का अधिकार तथा अशक्तता की स्थिति में संरक्षण का अधिकार तथा सामुदायिक आश्रय प्रदान करने का प्रयास करता है। तो डियर फ्रेंड्स, ये था आज का क्विज सेशन जिसके अंतर्गत हमने मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉलिटिकल साइंस के विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए दस क्वेश्चन पे चर्चा की है और उसकी प्रैक्टिस की है। आशा करती हूँ आपको ये क्विज सेशन पसंद आ रहा होगा। अगर ये क्विज सेशन पसंद आ रहा है तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए, मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा आपके कितने क्वेश्चन सही हुए। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आप वीडियो नोट, वीडियो को रोक करके नोट भी कर सकते हैं और जब तक आपको इन दस क्वेश्चन, ये क्विज सेशन में पूछे गए सारे क्वेश्चन याद नहीं हो जा रहे हैं तब तक आप इस सेशन को बार-बार देखिए, रिपीट करके देखिए, फिर से देखिए। एक बार में नहीं याद हो रहा है तो दूसरी बार में देखिए, जब तक कि टिप ऑफ द टंग आपके सारे क्वेश्चन के आंसर ना हो जाए, ताकि आप लोग परीक्षाओं में सफलता प्राप्त कर सकें। अगले क्विज सेशन के साथ आपके सामने फिर से प्रस्तुत होती हूँ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।